एक बार की बात है, जब एक शेर बहुत परेशान था, उसे अजीब सी महक आ रही थी। वह इतना परेशान था कि मुँह बनाए जा रहा था। फिर उसको थोड़ा सा अच्छा सा लगने लगा। फिर वहाँ से वो चला जाता है। वो कहता है, मेरी तो कोई हेल्प करने नहीं आता है। वो जंगल के बड़े बाघ के पास जाता है। उससे कहता है, जंगल के राजा, मुझे आज इतनी ज़्यादा बदबू लग रही थी कि मेरी नाक सड़ी जा रही थी। मेरी कोई भी हेल्प करने के लिए नहीं आया। मैं इतना परेशान था, मैं एक छोटा सा बच्चा हूँ, मुझे कोई भी नहीं दिखता जब मैं परेशान होता हूँ। फिर वह बड़ा सा बाघ सब जंगली जानवरों के पास जाता है, कहता है, क्यों तुम लोगों ने इस छोटे से शेर की बात क्यों नहीं सुनी? तो शेर कहता है, ठीक है, मैंने अब इनको समझा दिया है, अब ये तुम लोगों की तुम्हारी सारी बातें माना मानेंगे। शेर का मुँह बहुत ही खुशी के मारे फूल गया। वो कहने लगा, वाह भाई वाह, अब तो मैं खुल के सांस ले सकता हूँ। बाघ कहने लगा, और इतना ध्यान रखना, किसी से कोई लड़ाई झगड़ा मत करना, वरना यह बहुत जिद्दी किस्म के जानवर हैं, ये तुम्हें नुकसान भी पहुँचा सकते हैं। हिरन कहता है, हाँ भाई, ऐसा नहीं करना, और हल्के से उसके हाथ मारता है और बाघ उसको समझाने लगता है कि हम एक साथ मिलकर ही रह सकते हैं। अगर हम एक साथ नहीं रहेंगे और एक दूसरे की सहायता नहीं करेंगे तो इस जंगल का बहुत ही बुरा हाल होगा। तो इस वजह से हमें सबका सहायता करनी होगी और हमें सबकी सबकी मदद करनी पड़ेगी। अब अगर मैं सो रहा हूँ तो तुम लोग मेरी सहायता करना। तब तक बिल से एक चूहा निकल के आता है। शेर बाघ देखता है कि ये चूहा कहाँ से आया। लोमड़ी देखती है, लोमड़ी कहती है, मुझे इस चूहे को खाना है। तब तक एक घोड़ा आता है, वह शेर की पैर को फंसा के वहाँ से भागने लगता है। अब वह बाघ बहुत परेशान होता है, सोचता है ये जंगली घोड़ा कहाँ से आया है, यह तो मुझे बहुत परेशान कर रखा है। और बाघ को दौड़ा दौड़ा के दौड़ा दौड़ा के पूरे जंगल में घुमाता है। बाघ बहुत ही परेशान कि अब मैं कैसे छूटूं, मैं कैसे छूटूं, कोई तो मेरी मदद करो, कोई तो मेरी मदद करो। लेकिन कोई भी उसकी मदद करने के लिए नहीं आता है। वह शेर बाघ पूरी तरफ नज़र घुमा के देखता है, ना वहाँ हाथी होता है, ना हिरन होता है, कोई नहीं होता है। बस वह जंगली घोड़ा उसको भगाते हुए लिए जा रहा होता है। शेर जख्मी हो जाता है। यह सब इतनी देर तक चलता है कि शेर की उसी जगह पे मृत्यु हो जाती है। उसके बाद एक छोटे दो मुँह वाला हंस आता है। वह कहता है, एक लगता है शेर की बाघ की मृत्यु हो गई है, अब हम सब आज़ादी से जी सकते हैं और सारे जानवर बहुत खुश होते हैं। तब तक वह घोड़ा आता है, वह कहता है, अब इस जंगल का राजा मैं हूँ, अब बाघ को मैंने मार दिया है, तुम लोग अब मेरे गुलाम हो। तब तक कह वहाँ से बाघ वापस आता है और कहता है अच्छा बेटा, इस जंगल पे मेरा ही राज रहेगा, तुम लोग यहाँ कुछ नहीं कर सकते। सारे जानवर बहुत ही सब्र के साथ सो जाते हैं। बाघ पूरे जंगल में रात भर पहरेदारी करता है और यह देखता है कि मेरी जगह यहाँ पे कोई और तो नहीं ले रहा है। बाघ बहुत ही अच्छा था, वह दिल का बहुत साफ था और सबकी रक्षा करता था। वह किसी से कोई भी परेशानी किसी को नहीं दिया करता था। बाघ एक बहुत ही समझदारी से काम किया करता था और सारे जानवर उतने समझदार नहीं थे। एक बार बाघ जब सो जाता है तो लोमड़ी उसके बिल में घुस जाती है। बाघ सो देखता है कि लोमड़ी बिल में कैसे आ गई है। बाघ झटपटा के उठ जाता है और इधर उधर देखता है, उसे लोमड़ी नहीं दिखती है। वह कहता है कि लोमड़ी तो अभी यहीं थी, लेकिन मेरे आँख खुलते ही कहाँ चली गई है। तब तक सुबह हो जाती है। फिर वह जंगली घोड़ा जानवरों के पास आता है और कहता है, मैंने तो बाघ को मार दिया था, यह बाघ वापस कैसे आ गया? और सभी जंगली जानवर कहते हैं, पता नहीं पता नहीं यह शेर कहाँ से आ गया है, हम लोगों को पता नहीं क्यों परेशान करता है, तुमने तो इसको मार दिया था। लोमड़ी कहती है, चलो हम लोग एक योजना बनाते हैं। सारे जानवर मिलकर योजना बना रहे थे। तब तक बाघ सारी बातें सुन रहा था और बाघ अपने सारे बच्चों को भी ले आता है। बाघ के तीन छोटे छोटे बच्चे होते हैं। वह यह सुन रहे होते हैं। हाथियों का झुंड बहुत ही बड़ा और विशालकाय था। वह बाघ के बच्चे देख रहे थे। बाघ के बच्चे यह देखकर बहुत ही डर गए। वो कहने लगे, इतना बड़ा झुंड, अब क्या होगा, अब हमारा गुजारा तो यहाँ हो ही नहीं सकता। तब तक वह बाघ के बच्चे दोनों अपने बाघ पिता के पास जाते हैं और पिता से कहते हैं, बाघ से कहते हैं कि यहाँ अब हम लोग क्या करेंगे, कहाँ जाएँगे, यह तो बहुत खतरनाक लगता है। अब हम चलो अपने पिताजी को बताते हैं, बाघ जी को, कि यह हाथियों का झुंड आ गया है, हमारा रहना इस जंगल में खतरे से खाली नहीं है, चलो हम लोग निकल चलते हैं। फिर वह वहाँ चले जाते हैं। आगे कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।